नमस्ते, Overview में आपका स्वागत है। हमेशा की तरह तीन प्रश्न। क्या maharashtra में कुछ बड़ा होने वाला है? दूसरा, कौन है चौथी पास राजा? तीसरा, maharashtra भूषण अवार्ड में हुई मौतें क्या हत्या हैं? इनमें चर्चा से पहले आपसे आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। <clears throat> Channel की मेंबरशिप का मतलब प्रत्येक महीने आपको एक छोटी रकम हमें देनी होती है और अगर आप हर महीने का कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो वन टाइम एक मुश्त एक बार भी हमारी आर्थिक सहयोग कर सकते हैं। आ, तो अब सबसे पहली बात, क्या maharashtra में कुछ बड़ा होने वाला है? ये इसलिए कहा कह रहे हैं कि maharashtra को लेके नई नई तरह की खबरें रोज आ रही हैं और शायद उन खबरों को विराम देने के लिए NCP के सबसे बड़े नेता sharad pawar साहब, उनका भी बयान आज आ गया। उन्होंने कहा ये जो बार बार बात फैलाई जा रही है कि Ajit Pawar जो हैं वो NCP छोड़ के बीजेपी में जाने वाले हैं और पार्टी टूटने वाली है इत्यादि इत्यादि, ये केवल कुछ लोगों के का दिमागी फितूर है। Ajit Pawar इलेक्शन की तैयारी में लगे हैं और इस तरह की कोई बात नहीं है। उसी के साथ साथ सुप्रिया सुले जो उनकी लड़की है, उनका भी एक बयान आया है कि अगले पंद्रह दिन में दो बड़े धमाके होने वाले हैं, मतलब न्यूज़ धमाका, धमाके not in literal sense, और वो एक दिल्ली में है और एक maharashtra में है। अटकलें अलग अलग तरह की हैं। कोई कह रहा है कि बीजेपी कह रही है NCP टूटेगी, कांग्रेस टूटेगी, उद्धव ठाकरे टूटेंगे। कोई कह रहा है कि नहीं, बीजेपी भी टूट सकती है। कोई कह रहा है कि देवेंद्र फडणवीस की अब विदाई तय है, वो maharashtra से जा से हटा के उनको केंद्र में ले जाया जा रहा है। कोई कह रहा है कि राजनाथ सिंह जी और शायद नितिन गडकरी जी को अब मार्गदर्शक मंडल की तरफ का रास्ता दिखाया जा रहा है, क्योंकि वैसे भी अब राजनाथ सिंह का रास्ता आगे मुश्किल होगा, क्योंकि कर्नाटक में जो एक नया फॉर्मूला आया है कि सन और फादर, मतलब पिता पुत्र में एक ही को एक ही आदमी इलेक्शन लड़ेगा, चाहे कोई इलेक्शन हो, तो उस क्राइटेरिया में अब थोड़ा राजनाथ सिंह के लिए थोड़ा मुश्किल होगा। <clears throat> पहले एक चीज ये समझ लीजिए कि ये इलेक्शन NCP और sharad pawar साहब के लिए 2024 का क्यों आवश्यक है, क्यों महत्वपूर्ण है। NCP 1999 में वजूद में आया, बना, और निन्यानवे उन्नीस सौ निन्यानवे के इलेक्शन में उसके उसके छः एमपीज थे।
2004 में उसके 9 एमपी हुए और sharad pawar साहब फिर केंद्र में मंत्री भी बने। 2009 में उसके 8 एमपी, 2014 में 4 एमपी और फिर 2019 में 4 एमपी। तो मैक्सिमम वो 9 एमपी पे रहे हैं, जो उनका मोस्ट बेस्ट वो परफॉर्मेंस था 2004 में, और मिनिमम वो 4 एमपी पे रहे हैं। <clears throat> जैसी अभी हालात हैं, 48 सीटें हैं maharashtra में, और अगर फॉर द पर्पस ऑफ ये माना जाए कि 16-16 सीटें तीनों लोग लड़ते हैं, हालांकि शिवसेना की ज़्यादा सीटें हैं तो उन वो शायद ज़्यादा सीटें लड़े, लेकिन अगर मोटे तौर पे 16 भी माने तो इस बार बहुत संभावना है कि NCP अपना जो best performance of 9 MP in Lok Sabha 2004 का है उससे आगे जाएगी। पॉलिटिक्स में सारा खेल ये रहता है कि आपके पास कितने एमपी, आपकी कितनी बड़ी ताकत है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आज जब sharad pawar के NCP में डिवीजन बिल्कुल क्लियर है, maharashtra स्टेट की पॉलिटिक्स उनके भतीजे Ajit Pawar साहब देखते हैं, और जो नेशनल पॉलिटिक्स है और लोकसभा की ये है वो उनकी लड़की सुप्रिया सुले देखती हैं। Ajit Pawar साहब भी समझते हैं कि जो नेशनल पॉलिटिक्स है उसी से उनका एक महत्व बनता है, वो सारे लोगों से संपर्क में रहते हैं, और शायद क्योंकि अब वो बहुत ही एडवांस एज में हैं, अपनी लड़की सुप्रिया सुले को वो एक हृष्ट पुष्ट ज़्यादा बड़ी ताकत वाला एनसी, NCP का जो लोकसभा का उनका दल होगा वो बड़ा दल देना चाहेंगे। आ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अभी जो sharad pawar जी ने एक कोशिश की थी, अब वो दोस्ती थी कि वो वाटर टेस्ट कर रहे थे, वो क्या कर रहे थे, जो उन्होंने अडानी जी पे एक एनडीटीवी में इंटरव्यू दिया उससे उनकी काफ़ी भद्द हुई है, और उनके जो जो भी उनके पॉइंट्स थे जिसको कहे ना, उनको उस पर बहुत नेगेटिव पब्लिसिटी मिली है। लेकिन फिर उनको उनके ऊपर इतना पब्लिक प्रेशर था कि उनको फिर सारा पाला बदल के फिर उनको इस तरफ आना पड़ा, और जो बात उस इंटरव्यू में कह रहे थे कि नहीं जेपीसी नहीं होनी चाहिए, नहीं, वो फिर अब जेपीसी की मांग करने लगे हैं। अब दूसरी तरफ जो Ajit Pawar साहब हैं, उनका एक बार आपको याद ही है, जब दो जब पिछली बार वो NCP छोड़ के देवेंद्र फडणवीस के साथ जाके डिप्टी चीफ मिनिस्टर पद की शपथ लेके उन्होंने कुछ घंटों के लिए वो ये भी थे, लेकिन उसमें उन्होंने अपने जो केसेस थे वो सब बंद करवा दिए थे। इस समय NCP के तिरपन एमएलएज हैं, और अगर आपको एक लीगल डिफेक्शन चाहिए जिसमें आपकी सदस्यता न जाए तो करीब 35 एमएलए अगर आपके साथ टूट के जाएंगे तब है। जैसा अभी कहा जा रहा है कि Ajit Pawar के जो हार्डकोर उनके फॉलोअर्स हैं, जो उनके साथ हैं, वो करीब 12 हैं। तो 35 की फिगर इतना पहुंचना इतना आसान नहीं है, क्योंकि अगर NCP 35 की फिगर पर पहुंच रही है तो ये sharad pawar साहब के जिसको कहते हैं ब्लेसिंग्स के बिना संभव नहीं है।
अब Ajit Pawar साहब के लिए मुश्किल क्या है कि उनकी स्थिति कुछ कुछ सचिन पायलट जैसी है। वो मैं सचिन पायलट जैसी इसलिए कह रहा हूं कि वो NCP को में रहते हुए अगर इधर आते हैं, बीजेपी के साथ कुछ जोड़ तोड़ करते हैं, तो डिप्टी चीफ मिनिस्टर तो बन सकते हैं, लेकिन वो मेरे ख्याल में अगर उनको बीजेपी चाहती है वो टूट के बीजेपी में आ जाएं और बीजेपी का पार्ट हो जाएं, तो मुझे लगता है कि उसके बाद वो शायद डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी ना बने। चीफ मिनिस्टर की तो रेस, मतलब जो कतार है उसमें तो वो बहुत पीछे खड़े होंगे, क्योंकि वो कतार लंबी ऑलरेडी बीजेपी की लंबी कतार है maharashtra में। एक जो कारण जिसकी वजह से समस्याएं हो रही हैं वो जो ईडी का पूरी तरह से इस समय दबाव Ajit Pawar और उनके परिवार के ऊपर है, आ, उनसे जो रिलेटेड बिजनेस में जो भी उनके घर के लोग हैं उनके ऊपर है। ईडी ने उनका जरांदेश्वर शुगर मिल जो है उसके उसकी प्रॉपर्टी को अटैच कर लिया है और इस तरह से उनके ऊपर दबाव बनाने की कोशिश की जा रही है। अब ये तो समय ही बताएगा कि उस दबाव को कितना, उस प्रेशर को झेल लेते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए sharad pawar साहब के बयान से ऐसा लग रहा है कि विपक्ष, वहां का जो maharashtra विकास अघाड़ी है उसकी एकता में कोई दिक्कत नहीं है। अब दूसरी बात, कौन है चौथी पास राजा? कल अरविंद केजरीवाल साहब ने दिल्ली विधानसभा में एक लंबी स्टोरी सुनाई और उस स्टोरी का नाम था चौथी पास राजा। और वो उस स्टोरी को सुनाते सुनाते उन्होंने सारी वो बातें कही जो आपको संकेतों में वो किसके लिए बात कर रहे थे वो बिल्कुल स्पष्ट था। उन्होंने उस राजा की बात की, उन्होंने चाय की दुकान की बात की, उन्होंने नोटबंदी की बात की, उन्होंने उस राजा को डिग्री की ज़रूरत थी उसकी बात की, उन्होंने ये सारी बातें की और बहुत एग्रेसिव ढंग से की। ये इतने एग्रेसिव क्यों हो रहे हैं, जो जो मेरी समझ में आ रहा है, दो तीन चीजें। और वो वो इस स्टोरी में वो उस उस, उस चौथी पास राजा को को बहुत ही खराब शब्दों का प्रयोग करके उस पर बार बार कह रहे थे कि ऐसे राजा को उखाड़ फेंकना है और जनता को उससे मुक्त करना है इत्यादि इत्यादि। वो स्पष्ट था कि वो किसके लिए कह रहे हैं। अब वो क्यों एग्रेसिव है? एक तो मुझे ये लगता है कि जब से मनीष सिसोदिया को जेल में डाला गया है, क्योंकि देखिए ये बिल्कुल स्पष्ट है, कोई कुछ कहे, मनीष सिसोदिया या किसी से भी जो इस तरह के पद पे रहता उससे जजमेंटल डिसीजन लेने में कोई गलती हो भी सकती है, मुझे नहीं मालूम उस केस का क्या है। लेकिन अगर कोई ये कहे कि मनीष सिसोदिया पैसा लेके अपना घर भर रहे, तो ये बिल्कुल गैर गैर जिम्मेदाराना वो है, गैर जिम्मेदारी वाली बात है और कहीं से भी वो आरोप मनीष सिसोदिया पे चिपकता नहीं है। उसके बाद जो इनके जो जो पार्टी में जो दो तीन ही लोग हैं जिनके जिनके कंधों पे पूरी पार्टी चल रही है, उसमें मनीष सिसोदिया के बाद जो संजय सिंह हैं उनके ऊपर भी ये प्रेशर खूब बन रहा था। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि संजय सिंह चूंकि समाजवादी आंदोलन से आ रहे हैं तो वो इस तरह के प्रेशर्स को इनसे बेटर झेल ले रहे हैं। वो एक तो अपना भूमिका वो आज नहीं, पिछले दो तीन साल से वो बिल्कुल स्पष्ट किए हुए हैं। वो वो पूरी तरह से भाजपा, पूरी तरह से आरएसएस और पूरी तरह से मोदी जी का लगातार वो विरोध। उनके पास कोई ये डाउट किसी को नहीं है कि ये कभी अच्छा बोलेंगे कभी बाकी लोगों के लिए डाउट होता है। उनके ऊपर भी जो प्रेशर था उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और सारे कागज दिखा के भी उसकी बात की है। अब जो केजरीवाल साहब हैं इनको सीबीआई ने पूछताछ के लिए बुलाया है, जो बिल्कुल गैर वाजिब था। जब आप इसमें सब कर चुके हैं, लेकिन आपके पास कुछ है ही नहीं तथ्य, आप ऐसे ही बुला ले रहे हैं लोगों को। और बेसिकली जो बीजेपी की टैक्टिस होती है वो नेम शेमिंग की बात है। एक समय ऐसा था जब ऐसा कहा जाता था कि बीजेपी के साथ कुछ तालमेल या नहीं तालमेल तो एक एक इनडायरेक्टली एक सॉफ्ट कॉर्नर की बात है। वो मुझे ऐसा लगता है कि अब नीतीश कुमार अभी आए और उनसे बात की और मुझे, मुझे मेरे समझ में अरविंद केजरीवाल को भी समझ में आ गया है कि अगर आपको इलेक्शन में जाना है, जनता के बीच जाना है, तो आपको अपना स्टैंड बिल्कुल साफ साफ ओपन करना होगा। आप इस तरह का नहीं कि मैं इधर हूं तो मैं उनके भी विरोध में, आपको स्टैंड क्लियर करना होगा। और इस समय देश में जो माहौल है उसमें भाजपा या भाजपा का विपक्ष है, उसमें एक बीच का एरिया नहीं है। तो उस उस जगह में मुझे लगता है कि धीरे धीरे वो उस तरफ आ रहे हैं। तो जैसे विपक्ष में अगर आप रह रहे हैं तो आपको मोदी जी के ऊपर डायरेक्ट वो करना, उनके जो भी उनके निर्णय हैं जो भी हुए उसमें आपको डायरेक्ट उन निर्णय को, उनको उन आरोपों की बात करनी है। अब एक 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 क्या है कि जैसे रा, राहुल गांधी थे, वो लोकसभा के मेंबर तो थे, लेकिन वहां पे उनकी पार्टी का कोई बहुमत नहीं था। आज एडवांटेज अरविंद केजरीवाल के पास क्या है कि उनका बहु विधानसभा में बहुमत है, विधानसभा में उनको ये प्रिविलेज मिली हुई है कि वहां कुछ भी कहें उसके ऊपर कोई भी कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती है। सभा के, विधानसभा या लोकसभा या इन इसके अंदर, सदन के अंदर अगर कोई कुछ बोलता है तो उसको ये एक तरह से इम्यूनिटी मिली हुई है। तो वो वहाँ सारी बातें कह रहे हैं, वो वो कह रहे हैं कि अडानी का पैसा किसका, वो नाम लेके बोल रहे हैं कि इसका पैसा है किसका नहीं है, तो वो उसका आ, वो करके ज़्यादा आक्रामक है। तो क्योंकि ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल जी को भी यह है कि जैसा इस समय का जो नेतृत्व है बीजेपी का, और वो जिस तरह की भाषा बोलता है, उसको जिस तरह की चीज़ों में आ, उसकी कोई एक जिसको कहते हैं ना सैडिस्टिक प्लेजर कह लीजिए, या उसकी एक कहीं आ, वो पूरी होती है आ, कि भाई मैंने इसको भेज दिया, तो ईगो कह लीजिए या जो सेटिस्फाई होती है, उसके कारण केजरीवाल साहब को लग सकता है कि उनको भी जेल भेजा जाएगा। अब अगर उनको जेल भेजा जाता है तो जैसे राहुल गांधी के उसमें ये बिल्कुल साफ लग रहा है कि राहुल गांधी की सदस्यता क्यों गई, राहुल गांधी का घर क्यों छिना। वो इसलिए छिना क्योंकि राहुल गांधी ने अडानी और मोदी जी के जो दोस्ती है उसको उजागर किया और उसके बारे में प्रश्न पूछने लगे। यहां पे अरविंद केजरीवाल जी को लगता है कि अगर मुझे ये भेजा भी जाए तो कहीं ना कहीं ये हो कि मैं मोदी जी का विरोध कर रहा था, मैं अडानी जी का पैसा कहां से आया, क्या आया था, ये कर रहा था, इसके उसमें जाऊं, न कि मैं सीबीआई ने कोई आरोप, जैसे मनीष सिसोदिया के ऊपर यह आरोप है ना कि वो तो भाई इसलिए जेल गए हैं क्योंकि उन्होंने एक्साइज में कुछ घोटाला किया था। राहुल गांधी के ऊपर वो है कि वो जेल इसलिए, अरे उनकी सदस्यता इसलिए गई क्योंकि उन्होंने अडानी और मोदी जी के दोस्ती को जाहिर किया था। तो वो इसी तरह की कोई स्थिति अरविंद केजरीवाल जी भी अपने बारे में में चाहते हैं और इसीलिए मेरे हिसाब से वो इतने आक्रामक होके इस समय बिल्कुल खुलेआम, जो आप कल वो भाषण आप गूगल कर लीजिए, सब जगह है, आप खुद देख लीजिएगा वो स्टोरी कैसे सुना रहे हैं और स्टोरी का में वो क्या क्या कह रहे हैं। अब अंतिम बात, Maharashtra भूषण अवार्ड में हुई मौतों मौतें क्या हत्या हैं। रविवार को आ, आ, नवी मुंबई के खारघर में एक बड़े खाली प्लॉट में Maharashtra भूषण अवार्ड नाम का एक आयोजन हुआ। ये अप्पा साहेब धर्माधिकारी जी हैं, ये उनको अवार्ड कॉन्फर कर रही थी Maharashtra सरकार। उनको जो उस दिन अमित शाह साहब इसके मुख्य चीफ गेस्ट थे और उनको ये अवार्ड दिया गया, उनको फिर शॉल और ये सब दिया गया और 25 लाख का चेक दिया गया, जो 25 लाख का चेक उन्होंने चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड में वापस कर दिया। तो मतलब पैसा घूम के फिर से आ गया। जैसे हम लोग, अब ये बड़े वहां के सोशल वर्कर हैं, इस उनके इनको फेलिस इनको सम्मान देना बहुत ठीक बात थी, लेकिन इनके जो जब इनकी इनके उस समारोह की तैयारी जो हो रही थी वो बहुत बड़े स्केल पे हो रही थी। सारी तैयारी, लोग जो थे वो खुले में बैठ रहे थे, वहाँ पे जो वीआईपी इंक्लोजर था और जो डायस थी वहाँ पे शेड था, इन जो जो सामने लोग आ रहे थे उनके लिए कोई शेड नहीं था। धर्माधिकारी साहब के लिए ये माना जाता है कि उनके करीब 20 लाख फॉलोअर हैं, तो बीजेपी जो करती है उसके नज़र में है कि 20 लाख फॉलोअर हैं तो मुझे इन फॉलोअर तक मेरी रीच हो जाएगी। अब अमित शाह साहब का भाषण था, उन्होंने बहुत वो खुश होकर बताया कि इतने लोग हैं, मैंने जीवन में ऐसा नहीं देखा, इत्यादि इत्यादि।
अब एक चीज तो यह है कि वो कहे कि इतने लोग आए हैं। पहला प्रश्न यह है कि वो आए हैं कि लाए गए हैं, क्योंकि बीजेपी की सरकार में जिस इतनी गर्मी में आ, आपको कोई दो आदमी जरा आप मुझे बताइए जो आपके अगल बगल हों, जो इतनी गर्मी में अमित शाह साहब का भाषण सुनने चले जा रहे हैं। तो मतलब ठीक है, जो भी सरकार होती वो ये काम करती, तो वहां पे भी लाए गए। पूरी सरकार लगी हुई थी, अमित शाह साहब वो थे। और मैं इसमें आग्रह करूंगा कि आप ये छोटा एक भाषण है, जरा सुन लीजिए कि क्या कह रहे हैं।
लाखों लाखों लोगों का हुजूम मेरे जीवन में मैंने कभी नहीं देखा है। जहां तक नजर न पहुंच पाए इतना बड़ा मैदान, बीच में एक रोड, रोड के बाद दूसरा मैदान और ये चिलचिलाती 42 डिग्री टेम्परेचर की गर्मी, ये सब के बीच में खुले में बैठे हुए आप सभी।
और उनको पता है कि कितनी गर्मी है, उनको पता है कि लोग, लोग इस गर्मी से बेहाल हो रहे हैं। उसके बाद क्योंकि वही अमित शाह साहब भी एडमिट कर रहे हैं कि उनको ये सब पता है कितनी गर्मी है। अब जो एक तो अमित शाह साहब की जो भाषा होती है वो भाषा वो हरदम चुनावी मोड में रहते हैं, हरदम चुनावी भाषा करते रहते हैं। कल ही परसों ये हुआ है, परसों वहाँ लोग मरे हैं, कल वो बंगाल गए, बंगाल में उन्होंने एक नया शुरू कर दिया। बंगाल में उन्होंने ममता ही बनर्जी के ऊपर वो, वो ये कहा है कि अगर आप 40 में से पैंतीस, बयालीस में से, माफ़ कीजिएगा, बयालीस में से 35 सीटें आप हमें 2024 में दिलवा देते हैं तो टीएमसी यहाँ सरकार खत्म, मतलब टीएमसी जो विधानसभा की वो है उसको वो पहले ही टूट जाएगी। अब टूट जाएगी कि तोड़ दी जाएगी, क्योंकि इनकी जो स्पेशलाइजेशन है वो सरकार तोड़ने का है, वो, वो एमएलए खरीदने का है, वो कैसे सरकार गिराई जाए इसका स्पेशलाइजेशन है। तो वो उन्होंने वहां पे भी कहा है, जिसको ममता बनर्जी ने बहुत सख्त शब्दों में जिसका जवाब दिया है। अब मुझे, मुझे ऐसा लगता है कि अगर राहुल गांधी कोई एक कोलार में रिमार्क देते हैं एक किसी सरनेम को लेके और उससे लोगों की मतलब फीलिंग्स हर्ट होती हैं, तो यहां जो 11 लोग सीधे-सीधे धूप में इन नेताओं की वजह से, इनकी ठीक व्यवस्था ना होने की वजह से मरे हैं। आपके अपने स्टे, आपके अपनी डायस पे तो एसी लगे हैं, आपकी वीआईपी के बैठने के लिए तो पंडाल और ये सब है, और जो जनता है जिसको आप कहते हैं जनता जनार्दन, तो जनार्दन का मतलब भगवान, भगवान का आप जो वो कर रहे हैं, इस पे भी कहीं ना कहीं बात तो होनी ही चाहिए, क्योंकि ये कोई ऐसा चीज नहीं है कि आई और गई, क्योंकि ये हमारे और आपके वोट से ही ये लोग वहां उस, उस सत्ता की उस सबसे बड़ी, अ, पायदान पे बैठे हुए हैं। सोचना हमें और आपको होगा कि इस तरह की धूप में, चिलचिलाती धूप में जो लोग आके और आपको भाषण सुना रहे हैं, वो अपने नागरिक को भाषण सुना रहे हैं या वो अपनी प्रजा को भाषण सुना रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।